ASI steno exam के पेपर के ऊपर हम लोग इस वीडियो में बात करेंगे, किस तरह का पेपर है, क्या चेंज आए, ये हम लोग इस वीडियो में जानेंगे। जो नए अभ्यर्थी हैं, जो न्यू दरोगा एग्जाम देने जा रहे हैं, ये वीडियो उनके लिए ज़्यादा लाभदायक होंगे। इसके बाद बात करेंगे BPSC री एग्जाम के ऊपर क्या टोटल मामला है, री एग्जाम किस सेक्शन के सेंटर की बात की जा रही है, इसके ऊपर बात करेंगे और आंसर के ऊपर हम लोग इस वीडियो में जानेंगे। और बिहार दरोगा दो हज़ार उन्नीस के शारीरिक परीक्षा के ऊपर बहुत ज़्यादा कॉमेंट है, शारीरिक परीक्षा कब तक होंगे ये हम लोग इस वीडियो में जानेंगे। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। मैं हूं अविनाश कुमार। आगे बढ़ने से पहले स्पॉन्सर किया Unacademy, इंडिया का लार्जेस्ट लर्निंग प्लेटफॉर्म है। Unacademy लेकर आया है फ्री प्लान। इसके तहत वीकली फ्री 300 प्लस लाइव क्लासेस देख सकते हैं, 20,000 प्लस एमसीक्यू, जो भी डाउट होते हैं डाउट लाइव क्लियर क्लास में ही किए जाते हैं। इन फ्री प्लान को एक्सेस करने के लिए आप Unacademy ऐप डाउनलोड करना है। डाउनलोड करने के बाद आपको गोल सेलेक्ट करना है, BPSC सेलेक्ट करने के बाद ये मेरा रेफरल कोड यूज़ करना है, जिसके बाद इन फ्री क्लासेस को एक्सेस कर। साथ में आप Unacademy के प्लस सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं, जिससे बिहार के टॉप एडुकेटर के किसी भी डेडिकेटेड एग्जाम के लिए आप इन बैचेस को ले सकते हैं। Dedicated live doubt clear session चलते हैं, वन एक सब्सक्रिप्शन से आपको सारे क्लासेस के एक्सेस मिल जाते हैं। यदि आप BPSC सर्टिफिकेट की तैयारी करना चाहते हैं, प्री और मेंस के बैचेज स्टार्ट हो रहे हैं बारह जनवरी से, और BPSC 66वीं मेंस एग्जाम आपने दे रखा है तो इसके बैचेज स्टार्ट हो रहे हैं ग्यारह जनवरी से। यदि आप चाहते हैं सिर्फ इंग्लिश में डेडिकेटेड बैचेज चाहते हैं तो Unacademy के ऊपर डेडिकेटेड बैचेज भी स्टार्ट हो चुके हैं। आठ जनवरी से इन डेडिकेटेड बैचेज को भी इनरोल कर सकते हैं। आज के दिन मॉर्निंग में लाइव क्लासेस थे अनूप सर, अनूप कुमार सिन्हा सर, दस सात बजे से लेकर रात्रि के बारह बजे तक सभी BPSC मेंस के डेडिकेटेड बैचेज आप देख सकते हैं। सब्सक्रिप्शन लेना बहुत आसान है, आपको BPSC सेलेक्ट करना, गोल सेलेक्ट करने के बाद गेट सब्सक्रिप्शन के ऊपर आ जाना, इसके बाद आपको प्लान सेलेक्ट करना और ये रेफरल कोड यूज़ करना, जिसके बाद आपको टेन परसेंट डिस्काउंट मिल जाते हैं, जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, जाकर आप इन प्लान को एक्सेस। दस जनवरी के ASI steno exam के पेपर के ऊपर किस तरह का पेपर पूछे गए, क्या बदलाव हुआ, ये वीडियो उनके लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है जो नए दरोगा अभ्यर्थी हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं क्या बदलाव हुआ है। तो इस बार जो बदलाव हुआ बिहार से रिलेटेड प्रश्न पूछे गए। लगातार आप देखें कुछ ना कुछ बदलाव होते हैं, जैसे वर्ल्ड हिस्ट्री से प्रश्न आ जा रहे हैं, वर्ल्ड ज्योग्राफी से बहुत ज़्यादा नंबर में प्रश्न पूछे जा रहे हैं, लगातार बढ़ रहे हैं। यहाँ से चार से पाँच प्रश्न अब आ रहे हैं। कल के आज के ही पेपर यानी दस जनवरी के ASI steno के पेपर ही देखें, वहाँ से वर्ल्ड हिस्ट्री से संबंधित तीन से के आसपास प्रश्न पूछे गए थे। तो ये प्रश्न की संख्या बढ़ते जा रहे हैं। तो बिहार से रिलेटेड दो प्रश्न थे जो करंट अफेयर से रिलेटेड थे, सड़क से संबंधित रिलेटेड थे, तो यहाँ पर ज़्यादा विशेष, और सड़क से संबंधित यहाँ पर इस एग्जाम में अप्रॉक्स माना जाए तो तीन से चार प्रश्न पूछे गए जो बिहार से रिलेटेड है, एक दिल्ली से रिलेटेड है, एक यूपी से रिलेटेड है। टोटल चार से पाँच प्रश्न करंट अफेयर्स के थे, पाँच प्रश्न के आसपास बिहार सारे सड़क से रिलेटेड थे।
तो आपको यहाँ पर जो करंट में चल रहे हैं, करंट अफेयर्स न्यूज़पेपर जो आप देख रहे हैं, एक बार नज़र दौड़ानी है। आप इसमें डेप्थ में पूरी तरह से घुस नहीं जाना है कि बिहार में बहुत स्ट्रांग करनी है। बिहार से ज़्यादा प्रश्न नहीं रहते, एक दो कभी कभी पूछ दिए जाते हैं, बस उसके लिए आपको तैयार रहना। इसमें ज़्यादा से ज़्यादा मेहनत नहीं करनी, ज़्यादा मेहनत आपको करनी है साइंस सेक्शन में, क्योंकि साइंस सेक्शन में लगातार प्रश्न की संख्या बढ़ते जा रहे हैं। यहाँ पर भी अच्छे नंबर में साइंस सेक्शन से प्रश्न पूछे गए हैं। साइंस से बात की जाए तो अप्रॉक्स एग्जैक्ट नंबर नहीं है कि साइंस से कितना प्रश्न पूछा गया, क्योंकि सारे प्रश्न लोग अभ्यर्थी को याद नहीं थे। जो कुछ याद थे उसके बेस्ट के ऊपर बात की जाए तो पंद्रह से ज़्यादा प्रश्न साइंस से पूछे गए थे। और यहाँ पर सबसे ज़्यादा इस एग्ज़ाम में जो साइंस में रहा, फिजिक्स से सबसे ज़्यादा प्रश्न पूछे गए। फिजिक्स से अच्छे खासे प्रश्न थे, अप्रॉक्स छः सात के आसपास प्रश्न पूछे गए थे। और यहाँ पर भी ज़्यादा डरने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पर जो भी प्रश्न पूछे गए ना, आपको डेली यूज़ में जो प्रश्न आते हैं, जो आप लुसेंट में देखते हैं, जो एस पी डी जैसे बुक में देखते हैं, उसी तरह के प्रश्न थे। कोई ज़्यादा लेवल का, अच्छे लेवल का प्रश्न नहीं था। हाँ, एग्ज़ाम के भी यदि लेवल देखा जाए तो उस तरह के बिहार एसआई के एग्ज़ाम के लेवल के नहीं थे, पर BPSSC एसएससी के एक ओवरव्यू इससे आइडिया लगता है। तो आपको क्या-क्या बदलाव हो रहे हैं इनके ऊपर नज़र रखनी चाहिए यदि आप थोड़ा सा भी सीरियस हैं। इसके बाद बात की जाए साइंस में ही तो बायो सेक्शन से पाँच तीन से चार के आसपास प्रश्न पूछे गए। केमिस्ट्री से अच्छे खासे प्रश्न पूछे गए, सबसे ज़्यादा फिजिक्स, उसके बाद केमिस्ट्री, उसके बाद बायो सेक्शन से प्रश्न पूछे गए। तो ये चलता रहा। साइंस इंपॉर्टेंट सेक्शन बन बिहार दरोगा के एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट सेक्शन है। ये मेरिट बनाने में भी आपको बहुत कारगर काम आएंगे। साइंस के ऊपर आप थोड़ा सा भी पकड़ अच्छा रखते हैं। हिस्ट्री ऑफ वर्ल्ड ज्योग्राफी, भूगोल की इंडियन ज्योग्राफी की बात की जाए, पॉलिटी के ऊपर बात की जाए, ये सब लोग करते हैं। करंट अफेयर्स की बात की जाए, ये सब लोग करते हैं। पर साइंस के ऊपर सब लोग ध्यान नहीं देते, मैथ के ऊपर सब लोग ध्यान नहीं देते। मैथ से रिलेटेड दो प्रश्न पूछे गए थे इस एग्जाम में, ज़्यादा प्रश्न नहीं थे, सिर्फ दो प्रश्न आए। इसके बाद बात की जाए हिस्ट्री के ऊपर देखी जाए तो यहाँ पर जो भी प्रश्न, यानी कल का वीडियो, मैंने कल एक वीडियो अपलोड की थी दस तारीख को ही, दस जनवरी को ही, Bihar ASI sorry Bihar sub inspector की तैयारी को लेकर। जो जो टॉपिक मैंने बताया उस वीडियोस में, सारे प्रश्न उसी टॉपिक से रिलेटेड प्रश्न थे और उससे टॉपिक से रिलेटेड से भी एक भी बाहर नहीं गए प्रश्न, उसी टॉपिक से रिलेटेड हैं। तो आप इससे एक समझ सकते हैं कि आयोग का जो पैटर्न है, पैटर्न वही है, पैटर्न में ज़्यादा बदलाव नहीं हो रहे, पर कुछ प्रश्न वर्ल्ड ज्योग्राफी से ज़्यादा पूछ दिए जा रहे हैं, कुछ बिहार से रिलेटेड आ जा रहे हैं, बस कुछ बदलाव हो रहे हैं, करंट अफेयर से रिलेटेड बदलाव। यानी वो प्रश्न एक तरह से देखा जाए तो करंट अफेयर से रिलेटेड है, तो करंट अफेयर से रिलेटेड है तो वहाँ पर आप पूरी तरह से नहीं कह सकते ये बिहार से रिलेटेड प्रश्न है।
तो थोड़ा बहुत बदलाव हो रहा है, पर पैटर्न जो है उसी पैटर्न के ऊपर लगातार पूछे जा रहे हैं प्रश्न, उससे बाहर नहीं जा रहा। तो उन जो कल का जो वीडियो है बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आप उस वीडियो के ऊपर 3 बार 4 बार देखें, जिससे आप एक उसी टॉपिक ऊपर ज़्यादा मेहनत करें। जब एग्ज़ाम के रिवीजन के समय आए तो उस टॉपिक ऊपर इतना ज़्यादा मेहनत करें जो आपका रिजल्ट ज़्यादा बेहतर तरीके से रिजल्ट आपका स्कोर बढ़ पाए। इसके बाद बात की जाए ज्योग्राफी से, वर्ल्ड ज्योग्राफी से लगभग 3 के आसपास प्रश्न पूछे गए थे और इंडियन ज्योग्राफी से रिलेटेड जो भी मैंने आपको बताया था करंट से रिलेटेड ज़्यादा पूछे जाते हैं प्रश्न, तो यहाँ पर भी समसामयिक रिलेटेड ज़्यादा ज्योग्राफी से रिलेटेड प्रश्न थे, जैसे सड़क से रिलेटेड आ गए, एक तरह से कह सकते हैं ट्रांसपोर्ट से संबंधित प्रश्न है। करंट अफेयर्स की बात की जाए तो दिवस से संबंधित लगातार इस एग्जाम में 3 प्रश्न इंपॉर्टेंट डेट से संबंधित पूछ दिए गए। इंपॉर्टेंट डेट्स जो होते हैं यहाँ से बुक से रिलेटेड एक प्रश्न थे, अपॉइंटमेंट से रिलेटेड प्रश्न थे, जैसे मैंने आपको पता वर्ल्ड अपॉइंटमेंट और इंडियन का अपॉइंटमेंट, यहाँ से अच्छे खासे प्रश्न रहते हैं, दो दो प्रश्न हर सेक्शन से रहते हैं, पर यहाँ पर भी प्रश्न पूछे गए उसी पैटर्न के ऊपर जो आपको मैंने कल के वीडियो में बताई है, और उसका लिंक कल के वीडियो आप प्लेलिस्ट में चले जाएं तो बस नीचे जाएंगे वो वीडियो मिल जाएगा। पॉलिटी से रिलेटेड बात की जाए, पॉलिटी से रिलेटेड भी कल मैंने आप सभी को बताया था जो टॉपिक, वहाँ से ही मैक्सिमम प्रश्न पूछे गए और यहाँ से अच्छे खासे नंबर में प्रश्न थे जो लगातार घट रहे थे पॉलिटी से संबंधित। कल के एग्जाम में 10 के आसपास प्रश्न संविधान से रिलेटेड पूछे गए, ये ऐसा कुछ पेपर था। यदि थोड़ा सा वीडियो और ज़्यादा लंबा जाने के लिए बहुत लंबा जा सकती है, इसलिए मैं इतना ही पर आज की इस वीडियो में एएसआई के ऊपर इतना काफ़ी है। और यदि आप कमेंट करना चाहें तो आपके स्कोर कितने अटैम्प्ट सही सही किया, यदि आप थोड़ा बहुत मिला रखा है तो उससे एक एग्जैक्ट आइडिया लग पाएंगे। और आप कमेंट करना चाहें एएसआई स्टेनो यदि आपने कल एग्ज़ाम दे रखा है तो कुछ ना कुछ आप कमेंट करें किस तरह का पेपर रहा, कुछ बताएं जिससे एक कट ऑफ के ऊपर यदि बात की जाए तो किस तरह के कट ऑफ रहेंगे ये अनुमान लगाने में आसानी हो। तो चलिए अब आते हैं अपने नेक्स्ट टॉपिक ऊपर। इस एग्ज़ाम के री एग्ज़ाम के ऊपर टोटल जो मामला है, जो आपने 27 दिसंबर को एग्ज़ाम दिया था, इसी में औरंगाबाद के एक सेंटर पे इंडो कुछ करके स्कूल का सेंटर का नाम है, उस एग्ज़ाम सेंटर के ऊपर बहुत ज़्यादा हंगामा हुए थे पेपर लीक को लेकर। पेपर में ऐसी गड़बड़ी थी जिसमें जांच में पाई गई है कि पेपर कुछ इस तरह की गड़बड़ी हुए थे और जिसको री एग्ज़ाम को लेकर आयोग के द्वारा बात चल रही है। और उस एग्ज़ाम सेंटर के लिए, सिर्फ उसी एग्ज़ाम सेंटर के लिए री एग्ज़ाम फिर से व्यवस्थित किए जाएंगे जिन जिन अभ्यर्थियों का औरंगाबाद उस एग्ज़ाम सेंटर में एग्ज़ाम सेंटर गए थे। तो ये थोड़ा सा लंबा प्रोसेस होने जा रहा है, जो एग्ज़ाम रिजल्ट ये सारे मामले थोड़ा सा लंबा चला जाएगा। तो ये एग्ज़ाम के री एग्ज़ाम के ऊपर बात कही जा रही है। देखते हैं क्या निकल कर आते हैं। अभी के लिए यही अपडेट है कि री एग्ज़ाम उस एग्ज़ाम सेंटर पर फिर से लिए जाएंगे, सारे अभ्यर्थियों को फिर से नए एग्ज़ाम सेंटर नए अलॉट किए जाएंगे, वहाँ पर नए एग्ज़ाम सेंटर पर फिर से एग्ज़ाम होंगे। बात की जाए आंसर की के ऊपर, तो आंसर की कब तक आ रहे हैं? आंसर की एग्जैक्ट डेट किसी को कुछ नहीं पता ना, मुझे भी कुछ पता नहीं कि एग्जैक्ट डेट आजकल कभी भी आ जाएंगे। यदि बात की जाए आंसर की के ऊपर, उम्मीद है कि दो से तीन दिन के अंदर इस एग्ज़ाम के आंसर की ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर आ जाना चाहिए। ये भी पूरी तरह से कंफर्म नहीं है, जो मैंने बताया दो से तीन दिन के अंदर पूरी तरह से कंफर्म नहीं कि दो से तीन दिन के अंदर नहीं आ ही जाएंगे। जो पुराने पैटर्न थे पंद्रह दिन के आसपास आंसर की आ जाते थे, उसी पैटर्न के बेस पर दो से तीन दिन के अंदर इस एग्ज़ाम के आंसर की ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर आ जाएंगे। ऐसा होने की संभावना है। देखते हैं क्या होता है। अभी के लिए बस यही अपडेट है। जैसे कुछ अपडेट नया अपडेट आता है वो वैसे ही आप सभी को बताता रहूँगा। इसके बाद बात करते हैं सबसे ज़्यादा जो कमेंट थी बिहार दरोगा के शारीरिक परीक्षा को लेकर। सभी अभ्यर्थियों को मन में संशय कि एग्ज़ाम के रिजल्ट में डिले हो रहे हैं, तो रिजल्ट आने के बाद कितना समय मिलेगा। एक बात अपने दिमाग में ये डाल लें, कम से कम 35 दिन से प्लस समय आपको शारीरिक परीक्षा की तैयारी के लिए दिए जाएंगे। 35 दिन के बाद ही शारीरिक परीक्षा लिए जाएंगे। जो भी चल रहा है दिमाग में रिजल्ट में देरी को लेकर या शारीरिक परीक्षा को लेकर, आपको इतना समय मिलेगा, 35 दिन समय मिलेगा। पर यहाँ पर जो बात आती है, 35 दिन में आप अपना स्पीड को इम्प्रूव कर सकते हैं, जो फिजिकल है उसे इम्प्रूव कर सकते हैं। पर जो अब भी करना है शारीरिक परीक्षा को लेकर, ये काम अभी से आप पूरी तरह से जान लगा दे। यदि बात की जाए शारीरिक परीक्षा के ऊपर, तो रिजल्ट जैसे बताया जाना है अट्ठारह जनवरी से लेकर बीस जनवरी के आसपास, अठारह उन्नीस जनवरी के आसपास आ जाएंगे। यदि उस डेट में आ जाते हैं तो आपका शारीरिक परीक्षा फरवरी के आखिरी सप्ताह में या जनवरी के फर्स्ट वीक में स्टार्ट हो सकते हैं, शुरू हो सकते हैं। जो अभी के लिए यही अपडेट है। मैक्सिमम जो उम्मीद रहेंगे फरवरी के आखिरी सप्ताह में इस एग्जाम के शारीरिक परीक्षा स्टार्ट हो सकते हैं। और रही बात कट ऑफ की, कट ऑफ ज़्यादा नहीं जानने वाले, नॉर्मल कट ऑफ रहेगा, जो आप सभी को बताया उसी तरह कट ऑफ रहेंगे, इससे ज़्यादा नहीं जाएंगे। बहुत सारे फैक्टर होते हैं जो कट ऑफ को ज़्यादा नहीं जानने देते। आपको सिर्फ लग रहा है कि कट ऑफ बहुत ज़्यादा हाई जाएंगे, क्योंकि जो आपने सोशल मीडिया के ऊपर देख रहे हैं उसके दिमाग में एक माइंडसेट बना हुआ है, बस इन वजह के वजह जो आपको माइंडसेट बना हुआ इन कारणों की वजह से, सोशल मीडिया की वजह से ये कट ऑफ के ऊपर ज़्यादा भरम है। आप कोशिश ये करें कि ज़्यादा कुछ ध्यान ना दें, टोटल फोकस, पूरी तरह से फोकस आप शारीरिक परीक्षा के ऊपर दें। मैक्सिमम जो उम्मीद रहेंगे शारीरिक परीक्षा ही जो करेगा यही करेगा आप। तो चलिए आज की इस वीडियो में इतना ही। इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।